हेलो गाइज वेलकम बैट टू वे अब काफी बड़े नंबर पे स्टूरेंट्स की इंगवारी थी डिमांड ये था कि सर हमें ऐसा प्रोग्राम बताईए या फिर युनिवर्सिटी की लिस्ट बताईए जो कि वन ये मास्टर डिगरी दे रही है अभी जब से केनेडा ने य देखें मास्टर के लिए एसा कहा है कैनेडा ने कि वन ये की मास्टर डिगरी करिए ये त्री यह का फिर पीस्ट डब्लू नीजिए मास्टर डिगरी के बाद में आपकी प्यार के चांसेज फिर भी इंक्रीज हो जाएंगे जोब की डिमांड जो भी है वह आप फुल्फि अदर कहीं गंट्री में नहीं मिल रहा है जो कि कैनेडा ने दे लिया वन येर मास्टर्स वालो के लिए अब स्टुडेंट्स के मैं में कंफ्यूजन है कि चलो ठीक है यह तो हो गया पर ऑप्शन हमें मिल नहीं रहे हैं सर अब अपने लेवल पर भी रिसर्च कर रहे हैं तो यहां पर वेब आपको हेल्प करने वाला यह सारी इंफरमिशन में आपके साथ में शेयर करना हूं आप को कॉंटेक्ट कीजिए और जल्दी से ओफर लेडर सिक्यूर करिए क्योंकि यहां पर मैं जो सिनारियो है कि जब वनियर मास्टर के लिए जितने स्टूडेंट्स करनेंगे तो जल्दी से ओफर सिक्यूर करना अगर आपको करना है तो वेब को कॉंटेक्ट कर लेना आप मैं आपके साथ में शेयर करता चलता हूं यॉनिवर्सिटी का नेम और साथ में साथ प्रोग्राम तो आप इसक्रीन पे भी देख सकते हैं कौन-कौन से प्रोग्राम ओफर कर रही है वो भी वन येर मास्टर डिगरेट प्रोग्राम देखिए सबसे पहली जो युनिवर्सिटी है वो है युनिवर्सिटी ओफ वाटन लू जहां पे आप एंब्बे कर सकते हैं इंट्रिनेर्शिप एंड टेक्नोलोजी के अंदर नेक्ट जो है युनिवर्सि सब्सक्ते चाहिए मैंस्टी है युनिवर्सिटी ओफ नूटिजविक अनगरेसट अपर डेक्नीरें मास्ट सोफ प्रोफेशनल अगांटिंग कर सकते हैं और मीक्ष एंग्सट्ट उनिवर्सिटी है यहां पे आप like Masters of Applied Politics and Course Based है या फिर Masters of Arts in Business Economics यह भी Course Based है next जो है Master of Science MSc in Management Analytics MSc in Mathematics या फिर M.A. in Criminology, M.A. in Social Justice and Community Engagement तो यह जो option है आपके पास में इसके अलावा like Neckhead University है Ontario Tech University है University of Prince Edward, Iceland है, Thompson River University Next, Nipsing University मैं one by one बदादा चल रहा हूँ ताकि यह वीडियो लोंग ना हो आपके लिए आप साथ के साथ वीडियो को पोज करें और अपने प्रोग्राम देखते चलें Nipsing University में और भी option है, like Gradle University, यहाँ पे like आप Masters of Organizational Management देख सकते हैं साथ ही डेल आउजी युनिवरसिटी यहाँ फ़र आप like Masters of Arts in Economics या फिर Masters of Development Economics MDE कर सकते हैं तो यह जितने भी options है, यह आप One Year Masters in Canada option है, लिस्ट आपको युनिवरसिटी की मिल चुकी है, आपको प्रोग्राम की लिस्ट मिल चुकी है, अब आपके पास में option हैं कि जल्दी सा अगर offer secure करना है, क्योंकि जितना जल्दी आप अपनी application के submit करेंगे, उतना जल्दी chances offer मिलने तो इन युनिवरसिटी में जो है demand काफी high बन चुकी है, काफी सारे already way up के थूँ अपने master's program के अंदर apply कर चुके, अगर आप भी उस list में आना चाहते हैं, जल्दी सा अपना offer लेना चाहते हैं, यूवन year के master's के साथ में 3 year का PhD कहीं हो और other country में इतना नहीं मिल रा है better chance, य वीडियो helpful लगा है guys, तो वीडियो को like कर ले, channel को subscribe कर ले, ताकि ऐसी ही informative और important information आपको regular मिलती रहे, see you soon in the next video, till then take care bye bye and thank you.